हेलो दोस्तों, बी फार्मेसी सिक्स सेमेस्टर वालों का क्वालिटी Assurance का आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं यूनिट सेकंड, और आज के ही लेक्चर में ये यूनिट आपका हो जाएगा कंप्लीट। तो यूनिट फर्स्ट आई होप आप लोगों ने हमारा लेक्चर देखा होगा, दो से तीन लेक्चर में टोटल यूनिट फर्स्ट हम लोगों ने बहुत पहले ही पढ़ के कंप्लीट कर दिया था, और बहुत दिनों के बाद हम लोग सोच रहे थे आज स्टार्ट करेंगे, कल स्टार्ट करेंगे, आज स्टार्ट करेंगे, ऐसे ही आपका आ गया एग्जाम नियर। लेकिन अब ज़्यादा टाइम ना लेते हुए यूनिट सेकंड आज स्टार्ट कर दिए हैं और बहुत जल्द आप लोग का टोटल यूनिट फाइव हम लोग कर देंगे कंप्लीट। जैसे कि आज हमारा इस लेक्चर में यूनिट सेकंड हो जाएगा कंप्लीट। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को पूरा देखना, कहीं पे किसी को कोई डाउट हो तो ज़रूर बताना। तो स्वागत है आप सभी लोगों को आप सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग ऑफ Pharmacy में। मैं हूं अंकित कुमार चतुर्वेदी और आपके लिए लेके आया हूं क्वालिटी Assurance का यूनिट सेकंड का बहुत ही आसान तरीके का लेक्चर, जिसमें हम लोग एकदम कहानी की तरह से पूरे के पूरे यूनिट को आज कंप्लीट कर देंगे एकदम इजी लैंग्वेज में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग जानेंगे Organization and personnel। Personnel means होता है पर्सन्स, कि ये कैसे कैसे काम करते हैं, इनका रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होता है, इनका ट्रेनिंग्स क्या क्या होते हैं। फिर परमिसेस के बारे में जानेंगे। परमिसेस का मतलब होता है, समझ लीजिए नक्शा, कि उसका नक्शा कैसे होता है, उसका डिजाइनिंग किस तरीके से होता है, कहाँ पे हमारा प्रोडक्शन एरिया होते हैं, कहाँ पर हमारे रेस्ट रूम होते हैं, कहाँ पर हमारे कैंटीन होते हैं, कहाँ पर हमारा रिवर्स एरिया होते हैं, ये सब हमें प्रीमर्स में पढ़ना है। और लास्ट हमारा है इसमें तीसरा चैप्टर हो इक्विपमेंट एज raw material। अब इसका मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए हमें समोसा बनाना है, अब समोसा बनाने के लिए एक हमें सांचा की आवश्यकता पड़ता है, तो वो सांचा हमारा क्या हो गया, वो सांचा हमारा हो जाएगा इक्विपमेंट। अब उस समोसे के अंदर क्या-क्या हमें भरना है, आलू भरना है, मटर भरना है, क्या-क्या मटेरियल भरना है, वो हमारा हो गया raw material। तो एकदम आसान तरीके से चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले चलिए स्टार्ट करते हैं Organization and personnel। तो हेडिंग क्या डालेंगे, सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे Organization and personnel, जिसका मतलब होता है पर्सोनल मीन्स होता है व्यक्ति। ठीक, सबसे पहले बात करते हैं इनके इंट्रोडक्शन की। तो क्या होते हैं, क्या होते हैं देखिए, in the complex field of the pharmaceutical manufacturing, क्या होते हैं, कॉम्प्लेक्स फील्ड होते हैं मैन्युफैक्चरिंग में। And it is important to have a sound quality system in place to make the sure that product manufacture, जिसको बना रहे हैं वो क्या होने चाहिए, हमारे श्योर प्रोडक्ट होने चाहिए, have a desired quality, safety and efficacy. तो इसमें हमारी क्वालिटी सही होने चाहिए, सेफ्टी होने चाहिए, efficacy. At the same time and vital recognise that even best quality system is only good and people who make to it work. मतलब सिंपल सा मतलब इसमें यही है कि इसमें ऐसे लोगों को रहते हैं जो कि अच्छे तरीके से वर्क कर पाते हैं, जो कि बेस्ट क्वालिटी का मटेरियल को बनाते हैं, प्रोडक्ट को अच्छे तरीके से बनाते हैं, जो कि वहाँ पे रहते हैं अच्छे तरीके से एकदम ट्रेंड हुए रहते हैं, वही पर्सन उसमें आसानी से काम करते रहते हैं। नहीं तो जो लोग न्यू जाते हैं उनके लिए सबसे पहले क्या कराया जाता है, उनके लिए अच्छे तरीके से ट्रेनिंग कराया जाता है। जब वो ट्रेंड हो जाते हैं तब उनको अच्छे तरीके से बनाने के लिए भेजा जाता है।
ये कुछ हमारे इंट्रोडक्शन हो गए। Organization की बात करते हैं, Organization क्या होते हैं इनमें। अब Organization किस तरीके से होता है, तो बहुत सारे मेंबर प्रेजेंट होते हैं, किसमें, लेबोरेटरी में प्रेजेंट होते हैं, इंडस्ट्रीज में प्रेजेंट होते हैं। क्या करने के लिए, परफॉर्म करने के लिए, जैसे कि सुपरवाइजर्स हो गए, मैन्युफैक्चर करने के लिए, प्रोसेसिंग करने के लिए, पैकिंग करने के लिए, होल्डिंग करने के लिए, ड्रग के प्रोडक्ट को, ड्रग को बनाने के लिए बहुत सारे। अब एक आदमी नहीं होता है कि इंडस्ट्री में केवल एक आदमी होता है वही सब कुछ करेगा, manufacture, processing, packing, holding drug का। अब बहुत सारे लोग रहते हैं, उसको बनाएंगे, किस तरीके से केमिकल्स को डालना है, कैसे कैसे करना है, मैन्युफैक्चर करेंगे, फिर कुछ लोग रहेंगे उसको प्रोसेसिंग करेंगे, फिर पैकिंग करने वाले अलग लोग रहते हैं, होल्डिंग होता है उसका ड्रग के प्रोडक्ट को, ठीक। तो इसमें लिखेंगे sufficient number of personnels means होते व्यक्ति must be present to perform as well as to supervise the manufacture, processing, packing and holding of every drug product in any pharma units importance to the individual responsibilities in the manners to clear enough to the understand by the personnels who perform the respective tasks and written job descriptions must be available and organization charts to prepare so the sorry hierarchical organizations of employees. ठीक, तो ये कुछ प्रोसेस हमारे हो गए। Organization में क्या होते हैं, Organization में यही होता है कि बहुत सारे लोग मिल करके उसको क्या करते हैं, बनाते हैं, किस तरीके से बनाते हैं, मैन्युफैक्चर करते हैं, प्रोसेसिंग करते हैं, फिर पैकिंग होता है, होल्डिंग होता है प्रत्येक ड्रग के प्रोडक्ट का। ठीक, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, सभी लोग मिल करके एक काम को अच्छे तरीके से करते हैं तब वो अच्छे तरीके से होता है। इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी, सबका अपना अपना एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है कि किसको क्या करना है, किस तरीके से करना है और उसमें क्या क्या गलतियां नहीं होने चाहिए, सभी लोग उसका ध्यान रखते हुए एकदम अच्छे तरीके से उसको परफॉर्म करते हैं, जो कि हमारा क्या होता है, Organization होते हैं। अब हमारा आता है दूसरा topic, responsibilities of quality control unit. जैसे कि आपने कोई भी प्रोडक्ट बनाया, अब प्रोडक्ट बना रहे हैं, उस प्रोडक्ट को ऐसे आप लोग को बनाना है कि उसकी क्वालिटी को अच्छे तरीके से कंट्रोल कर सकें, जिससे वो कुछ ज़्यादा टाइम तक अच्छे तरीके से रहे और वो जल्दी ख़राब ना हो। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं क्वालिटी कंट्रोल के। तो इसमें लिखेंगे every pharmaceutical manufacturing unit should be quality control unit, they must be written procedure to describe the functioning and responsibilities of this unit and their procedure must be followed. ठीक, तो क्वालिटी को किस तरीके से कंट्रोल करना है उसके रिस्पॉन्सिबिलिटीज वहाँ के मेंबर्स पे रहता है कि उस क्वालिटी जैसे बना रहे हैं कोई प्रोडक्ट, अब उसके क्वालिटी को कैसे कंट्रोल करना है, किस तरीके से अच्छे टाइम लॉन्ग समय तक अच्छे तरीके से चलाना है कि ये कितने दिनों तक तो कैसे चलेगा, कैसे नहीं चलेगा, कब एक्सपायर होगा, कब क्या होगा, वही सब बारे में होता है क्वालिटी कंट्रोल। ठीक, जो कि किसका रिस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं, जो उसको क्या करते हैं, फार्मूलेट करते हैं, मतलब बनाते हैं। ये तो हो गए जो प्रोडक्ट बनाते हैं उसकी क्वालिटी कंट्रोल करना है, ठीक। लेकिन पर्सनल क्या होते हैं, पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या होते हैं, मतलब हमारा भी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटीज होते हैं। जैसे कि अगर आप लोग बी Pharmacy कर रहे हैं, लैब में जाते हैं तो एप्रन के लिए, लैब कोट के लिए आपके कॉलेज वाले आप लोगों को बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? अगर कोई भी केमिकल्स आपके ऊपर आ जाएगा, गिर जाएगा, तो आपकी स्किन पर कोई भी इफेक्ट हो सकते हैं, आपका स्किन जल जाएगा और भी कुछ हो सकता है, जिसके लिए क्या बोला जाता है आप लोगों को करने के लिए, अच्छे तरीके से फेस को कवर किए रहें, कवर लगाए रहें, हैंड में अगर पहनने वाला लिए हैं वो भी पहन लीजिए, आर्म्स, हेड, उसके बाद आप लोग लैब कोट वेब कोट जो कुछ प्रोडक्ट आपको बोला जाता है कि ये सब अच्छे तरीके से पहन करके तब आप लोग जो फार्मूलेट करने जा रहे हैं, जो कुछ बनाने जा रहे हैं, जो परफॉर्म करने जा रहे हैं अपने वर्क को अच्छे तरीके से, क्लीन से, सूटेबल तरीके से अपने वर्क को क्या करें, परफॉर्म करें, लेकिन ध्यान रखते हुए कि हमें क्या क्या कैसे कैसे करना है, ठीक। तो यही चीज़ आप लोगों को पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज, हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटीज, लोगों का रिस्पॉन्सिबिलिटीज यही होना चाहिए। तो क्या लिखेंगे, ऑल पर्सन्स इन्वॉल्व होते हैं with the manufacturing process, packaging या फिर holding of drug product must wear clothing that is clean. जो कि हम लोग जैसे शर्ट पहन के जाते हैं, कोई भी क्लॉथ पहन के जाते हैं तो वो क्या होना चाहिए, साफ होना चाहिए, सूटेबल होना चाहिए for the work to be perform. जब हम काम को करने जा रहे हैं, परफॉर्म करने जा रहे हैं, प्रोडक्ट को बनाने जा रहे हैं, तो जो हम क्लोथ पहन के जाते हैं उसके अंदर तो क्या होने चाहिए, क्लीन होने चाहिए, सूटेबल होने चाहिए। When where required personnels must be wear adequate protective apparels, cover and face, hands, arms, head etc. मतलब फेस पर मास्क लगाए रहें, कवर लगाए रहें, हाथ पे भी कवर लगाए रहें, लैब कोट अच्छे तरीके से पहन करके तब वहाँ पे आपको क्या करना है, एंट्री करना है। इसमें कुछ और पॉइंट होते हैं उसको भी दिखा देते हैं, आप लोग समझ जाएंगे तुरंत कि personnels must practice good health and sanitization habit, they must be enter only areas of the premises. Premises means होते हैं जहाँ पे आप कर रहे हैं काम उसके नक्शे होते हैं। That they have been authorized to enter limited across areas can be enter only after due to authorizations by the supervisory persons. मतलब कह रहा है कि वहाँ पर उस जगह पर उस लोगों के एंट्री हो रहा है होगा जहाँ पर जो लोग लिमिटेड लोगों का वहाँ पर एंट्री होगा, जहाँ पर क्या हो रहे हैं, जहाँ पर हमारे काम हो रहे हैं, जहाँ पर वो फार्मूलेट हो रहे हैं ड्रग, वहाँ पे लिमिट लोग जाएंगे। ये नहीं कि सब लोग आते जाते रहेंगे, जो लोग जाएंगे, जो लोग परफॉर्म करेंगे वो लोग एकदम अच्छे तरीके से एकदम क्लीन क्लोथ पहन करके सूटेबल से जाएंगे, जो कि वहाँ पे परफॉर्म करेंगे, जो कि हाथों में मास्क लगाए रहेंगे, हाथों में हैंड कवर लगाए रहेंगे, फेस पर मास्क लगाए रहेंगे, एकदम अच्छी तरीके से लैब कोट पहने हुए तब जाएंगे, ठीक। ये कुछ हो गए पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज।
तो पर्सनल पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज अगर एग्जामिनेशन में आ जाएगा तो शायद आप लोग एकदम अच्छी तरीके से अपने लैंग्वेज में बना करके लिख सकते हैं। अब पर्सनल क्वालिफिकेशन क्या होते हैं, मतलब व्यक्ति की क्वालिफिकेशन क्या होते हैं। अब कोई जाएगा लैब में, लेबोरेटरी में, इंडस्ट्री में जाएगा तो बीए करके, बीएससी करके, ट्वेल्थ पास करके अगर जाएगा तो क्या उसका वहाँ पे एंट्री हो जाएगा कि वो वहाँ पे ज्वाइन करके तुरंत लगेगा मेडिसिन बनाने? कभी नहीं। उसको क्वालिफाई रहना चाहिए बी Pharmacy, डी Pharmacy, मतलब मेडिकल फील्ड में उसको क्या होना चाहिए, क्वालिफिकेशन होना चाहिए, सर्टिफिकेट होना चाहिए। और उसको भी जाते टाइम तुरंत नहीं भेज देंगे कि आप जाइए तुरंत मेडिसिन बनाना स्टार्ट कर दीजिए। क्यों नहीं बनाने जाने देंगे? क्योंकि उन्हें भी पता होता है कि आपके कॉलेज में कैसे पढ़ाइयाँ होती हैं, किस तरीके से लैब में काम होती हैं, आप लोग को किस किस तरीके से बताया जाता है कि कैसे कैसे बनाना है। कितने भी अच्छी तरीके से आपके कॉलेज में बताया जाता हो, लेकिन लैब में, इंडस्ट्रीज में काम कैसे किया जाता है, वहाँ पे जाएंगे तो आपका एक अलग तरीके से ट्रेनिंग करवाया जाएगा, जो कि वहाँ पे पता चलेगा कि किस तरीके से कैसा ट्रेनिंग असली रूप से होता है, जो कि शायद आप लोग के कॉलेज में उस तरीके से नहीं करवाया जाता होगा। ठीक, ये तो हो गए कुछ पर्सनल की, क्या हो गए पर्सनल्स की क्वालिफिकेशन। मतलब जब तक आप लोग के पास एक्सपीरियंस नहीं रहेगा, आप लोग एजुकेशन में क्या नहीं रहेंगे, क्वालिफाई नहीं रहेंगे, ट्रेंड नहीं रहेंगे, एक्सपीरियंस नहीं रहेगा, acceptable combination of assurance, capable carrying and assigned work, तब तक आप लोग वहाँ पे एंट्री नहीं कर पाएंगे जब तक आप लोग के पास क्वालिफिकेशन डिग्री नहीं रहेगा। ठीक, तो ये तो हो गए कुछ पर्सनल क्या हो गए क्वालिफिकेशन। ठीक, अब हम लोग बात करने जा रहे हैं की पर्सोनल। की पर्सोनल का मतलब होता है, की का मतलब होता है मुख्य, और पर्सोनल का मतलब क्या होता है, व्यक्ति। तो अब इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों, जैसे कि आप लोग अपने कॉलेज में पढ़ते हैं, ठीक, तो आपके कॉलेज के, आपके क्लास के, आपके सेक्शन का एक होते होंगे कोऑर्डिनेटर। ठीक, अब वो कोऑर्डिनेटर होते होंगे, एक टीचर कोई कोऑर्डिनेटर बनाए रहते हैं जो कि आप लोग के हेड रहते हैं। तो कोई भी काम रहेगा तो सबसे पहले आप उनसे कहते हैं अपने कोऑर्डिनेटर से, तो वो आपके हेड हुए हैं। अगर वो नहीं कुछ कर पा रहे हैं तो आप लोग जाएंगे उनके बाद जाएंगे अपने किसके पास, एचओडी, एचओडी के पास, हेड ऑफ डायरेक्टर के पास, वो भी एक हेड होते हैं। अगर उनसे भी काम नहीं हो रहा है तब आप लोग जाते हैं अपने ब्रांच के डायरेक्टर के पास। तो ये क्या होते हैं, एक मुख्य व्यक्ति होते हैं जिनके पास जाया जाता है। ठीक, तो क्या लिखेंगे, key positions must be held by the full time personnels, they are generally include होते हैं किसमें, हेड होते हैं प्रोडक्शन में, क्वालिटी कंट्रोल में, अथराइज पर्सन में। The head quality control and production of independent of each other, they bear responsibilities of all action perform by the subordinate. तो ये वहाँ के हेड होते हैं इंडस्ट्रीज में, सब जगह पर एक हेड पर्सन्स होते हैं जो कि क्या होते हैं, इंक्लूड होते हैं हेड के रूप में। ठीक, तो ये कुछ हो गए हमारे की पर्सोनल्स के बारे में। I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब पर्सोनल ट्रेनिंग क्या होते हैं, अब व्यक्ति लोगों का जैसे क्वालिफिकेट जो क्वालिफाई करके जाते हैं तो उनका ट्रेनिंग किस तरीके से होता है, तो all personnels entering the manufacturing area and quality control laboratories must be trained according to the writing programs, the trainings programs and must covers technical aspect of their work and also theories practice of CGMP personnel working in clean area या फिर area where hard materials and being handles to the impact of specific training precautions and followed avoid contaminating product, environmental and also personal safety. मतलब कहने का मतलब ये है कि इसमें क्या किया जाता है कि उनको बताया जाता है किस तरीके से मैन्युफैक्चर करना है, किस तरीके से बनाना है, कैसे कैसे क्या करना है, उसको क्या किया जाता है, ट्रेंड किया जाता है। इसीलिए उनको क्या दिया जाता है, ट्रेनिंग दिया जाता है, जिससे वो लोग एकदम अच्छे तरीके से काम करना सीख जाएं और फिर वहाँ पे अच्छे तरीके से क्या करें, काम करें और वहाँ पर कोई गलतियाँ ना करें। ठीक, तो ये होता है हमारा पर्सनल ट्रेनिंग। अब देखिए नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट एंड लास्ट है इस चैप्टर का पर्सनल हेल्थ एंड हाइजीन। अब जो व्यक्ति हमारा ड्रग प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने जा रहा है, बनाने जा रहा है, वो उसको थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए कि वो अपने हेल्थ को थोड़ा सा सही बनाए रखे, जिससे कि मान लीजिए वो पहले से ही बीमार है, वो उसको कोई भी डिजीज हो गया है, ठीक, वायरल इन्फेक्शन हो गया है, फंगल इन्फेक्शन हो गया है या फिर कुछ भी हो गया है, तो उसको पहले अच्छी तरीके से अपने हेल्थ को सही रखना है। स्किन में कोई डिजीज हो गया है, ट्यूबरकुलोसिस हो गया है, तो उनको अपना पहले ध्यान रखना है कि उनके अंदर कोई भी बीमारियां ना रहे, वो पहले अच्छे तरीके से अपने हेल्थ का ध्यान दें, फिर जाएं वहाँ पे अच्छे तरीके से बनाएं। और एक इंपॉर्टेंट बात इसमें ये होता है कि ऐसे व्यक्तियों का वहाँ पर अलाउ नहीं होता है जो कि ड्रिंकिंग करके जाते हैं, स्मोक करके जाते हैं, गलत चीज़ों को खा करके जाते हैं, जैसे गलत चीज़ बनी गए हैं, बहुत सारे तंबाकू बन गए हैं। तो लेबोरेटरीज में स्टोरेज एरिया में प्रोडक्शन के टाइम पर ये सब अलाउ नहीं होता है कि आप लोग ये सब चीज़ें खा करके वहाँ पे जाएं। अगर ये सब चीज़ खा पी के जा रहे हैं तो आपका अलाउ भी नहीं होगा। हो सकता है आपके वहाँ के लोग भी आपको जो वहाँ के हेड होते हैं, की होते हैं, वो क्या कर दें, आपको निकाल भी सकते हैं। क्योंकि जो लेबोरेटरीज में बनते हैं मेडिसिन्स वो बहुत ही अच्छे तरीके से और बहुत ही सेफ्टी रूप से बनते हैं, जिससे कि उनका वर्क एकदम अच्छे तरीके से रहे, उसमें कोई भी दिक्कतें ना हो और वो जल्दी एक्सपायर ना हो, जो कि एकदम अच्छे तरीके से सेफ्टी रूप से बनाया जाता है। ठीक दोस्तों, तो ये तो आपका हो गया ऑर्गेनाइजेशन एंड पर्सोनल्स के बारे में। देखिए ऑर्गेनाइजेशन एंड पर्सोनल्स के बारे में कंप्लीट हो गया। अब हम लोग बात करने जा रहे हैं प्राइमिसेस के बारे में। तो क्या होते हैं प्राइमिसेस, तो चलिए ध्यान से एक एक पॉइंट समझते हुए चलते हैं।
अब हम बात करने जा रहे हैं प्राइमिसेस के बारे में। तो प्राइमिसेस को जानने से पहले आप लोग यहाँ पर थोड़ा सा हमारा स्ट्रक्चर देखिए और आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये क्या स्ट्रक्चर बनाया हूँ। बना रहा था कुछ और इंडस्ट्रीज़ के बारे में, लेकिन बन गया कुछ और। अब आप लोग को बताना है कि ये मैंने क्या बना दिया है, ठीक। तो चलिए ये थोड़ा सा आप लोग समझ लीजिए, जोक समझिए या फिर कुछ भी समझिए, लेकिन आप लोग को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता देना है कि ये किस तरीके का आप लोग को लग रहा है, ठीक। तो चलिए अपने टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं, हो गया थोड़ा सा जोकिंग, ठीक। प्राइमिसेस, प्राइमिसेस का मतलब क्या होता है? नक्शा। क्या होता है? नक्शा। नक्शा होता है, अब किसका नक्शा होता है? जहाँ पे आप लोग इंडस्ट्रीज में काम करते हैं वहाँ के एरिया किस तरीके से रहने चाहिए, ठीक। प्रोडक्शन एरिया होते हैं, मैग्नीफाइस विलो सी आर वार्म्स होते हैं, सी आर वार्म्स होते हैं, यहाँ पर डोर लगा होता है आने जाने का, ठीक। यहाँ पर कैंटीन होता है, यहाँ पर रेस्ट रूम होता है, ड्रेन्स एंड यूटिलिटीज सर्वाइव्स होते हैं, फायर सेफ्टीज होते हैं, रिवर्स एरिया यहाँ पर होते हैं, फर्स्ट एजीडी यहाँ पर होते हैं, ठीक। तो ये कुछ हमारे होते हैं नक्शे बने हुए रहते हैं वहाँ के कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या है और कैसे कैसे आप लोगों को वहाँ पर एंट्री करना है, कहाँ पर क्या बना हुआ है, कहाँ पर क्या नहीं बना हुआ है, इसी को हम लोग बोलते हैं प्राइमिसेस, ठीक। तो चलिए आप बात करने जा रहे हैं इनके इंट्रोडक्शन की। इंट्रोडक्शन की बात करने जा रहे हैं तो किसी भी इंडस्ट्री में हमें एक बात का ध्यान रखना चाहिए कि वहाँ पर जिस चीज़ को बनाने जा रहे हैं हम लोग, तो वहाँ पर क्लीन हाइजीन्स एंड कंडीशन एकदम अच्छी तरीके से रहना चाहिए, जिससे वहाँ पर साफ़ सफाई एकदम अच्छी तरीके से बने रहें और वहाँ पर एकदम अच्छे तरीके से क्लीन किया जाता है। In any industries manufacturing operations must be carried out under the clean hygienes condition. However in the pharmaceutical industries and the condition of premises assume the critical importance because of nature of the products being manufactured, both external and internal environment must be guided, conductives, maintains and quality and safety of drug product. मतलब ड्रग के प्रोडक्ट को एकदम अच्छे तरीके से बनाना है, क्वालिटी किस तरीके से बनाना है, उसे किस तरीके से सेफ्टी करना है ड्रग के प्रोडक्ट का, सभी को ध्यान रखते हुए एकदम अच्छे तरीके से उसे फार्मूलेट किया जाता है, ठीक। ये तो हो गए कुछ इंट्रोडक्शन। अब बात करने जा रहे हैं लोकेशन की, ठीक। लोकेशन को लेआउट भी कहते हैं, मतलब इसको किस तरीके से बनाना है। लेआउट का मतलब होता है दोस्तों नक्शा। मैंने प्राइमिसेस के बारे में बता दिया। प्राइमिसेस में सब बात करना है कि मतलब इंडस्ट्रीज में किस किस जगह पर क्या क्या प्रेजेंट होते हैं, ठीक। तो लेआउट लोकेशंस में होते हैं नक्शे की क्या क्या कहाँ कहाँ पर लोकेटेड हैं, कहाँ कहाँ पर क्या प्रेजेंट है, वही हमारा होता है लोकेशन, जो कि इंडस्ट्रीज में आप लोग जानते हैं। तो वहाँ पर एक पहले बना रहेगा डिजाइनिंग, आप लोग वहीं पर देख के अनुमान लगा लेंगे कि इस जगह पर क्या है, किस जगह पर क्या है। इस तरीके से नक्शे बने रहते हैं। कहीं पर भी अच्छी जगह पर जाएंगे आप तो इस तरीके से नक्शे बने हुए दिखेंगे कि यहाँ पर ये दुकान है, ये दुकान है, ये दुकान है, यहाँ पर रेस्ट रूम है, यहाँ पर कैंटीन है, यहाँ पर प्रोडक्शन किया जाता है, बनाया जाता है, ठीक। सब कुछ क्या क्या होते हैं वो सब लोकेशन में एक बने हुए रहते हैं। तो ये हमारा होता है कुछ लोकेशन या फिर इसको बोलते हैं लेआउट।
ठीक, तो इसके बारे में कैसे लिखना है, premises met must be located in the site of size suitable house all different departments, the nature of manufacturing and testing perform, the magnitude of the operations in the term of daily productions, level of number product that will be the operation term in the daily productions, level of the product that will be processed and storage space required as a raw materials in the process finished good are the some importance factor consider करता है क्लोजिंग किसमें location. Other factors are available होते हैं, अवेलेबिलिटी होते हैं, water, labours, workers, coolness importance हर में भी आल्सो। ठीक, ये सब कुछ बातें हो गई लोकेशंस के बारे में। इंपॉर्टेंट बातें ये हैं कि कहाँ कहाँ पर क्या लोकेटेड हैं, वही सब आप लोगों को अगर बनाना चाहते हैं तो ये स्ट्रक्चर बना करके एकदम अच्छे तरीके से इनके बारे में लिख सकते हैं आप लोग। तो सबसे पहले बना दीजिएगा structure, simple layout of the pharmaceutical industries, उसके बाद इनके बारे में आप लोग खुद ही बना करके लिख सकते हैं। इनमें डिजाइन एंड कंस्ट्रक्शन क्या होते हैं, तो ये जो होता है the building use must be design concentrated and maintained in the manner that be permitted of the drug productions under the hygiene condition. ठीक, तो इसको बनाने के पहले सभी लोगों को यूज किया जाता है, इसके बारे में अच्छे तरीके से जानकारी लिया जाता है कि मतलब इस ड्रग को कैसे बनाना है, किस तरीके से डिजाइन करना है, किस कंडीशन में कैसे कैसे करना है, किस सूटेबल में करना है, उसको अच्छे तरीके से पहले उसके बारे में स्टडी किया जाता है, फिर उसको क्या किया जाता है, फार्मूलेट किया जाता है। It must be suitable for the operations being performs and the layout the premises must be such as reduct, reduce risk error and the also avoids buildups, debts and cross contamination they may be affect on the product quality. तो ये कुछ हो गया डिजाइन एंड कंस्ट्रक्शन। अब बात करने जा रहे हैं हम लोग यूटिलिटीज़ के बारे में। ये एकदम आसान तरीके से कहानी की तरह होते हैं, तो इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, एकदम एक बार आसान तरीके से समझ गए तो आप लोग खुद भी बना के इनके बारे में लिख सकते हैं। अब यूटिलिटीज़ क्या होता है, इनमें दी क्या होते हैं, बिल्डिंग मस्ट बी सप्लाई किया जाता है एडुकेट लाइट के साथ, water, powder supply and ventilations and must be fitted with systems and to maintain the temperatures and humidity of different areas and desired level. There must be arrange to the protect against entry pest, insect, rodents it is. ये मतलब उसको किस तरीके से आप लोगों को एडुकेट लाइट को सप्लाई करना है, उसको किस तरीके से वाटर को सप्लाई करना है, पाउडर को किस तरीके से सप्लाई करना है, सब कुछ एकदम अच्छी तरीके से मेंटेन रूप से ध्यान से अच्छे तरीके से कैसे कैसे करना है, किस तरीके से बनाना है, वो सब आप लोगों को एकदम अच्छे तरीके से ध्यान रखना रहता है वहाँ पे। इसमें हमारा नेक्स्ट टॉपिक है सैनिटाइजेशन। सैनिटाइजेशन का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है कि जहाँ पर हम लोग का एरिया है, एरिया के अंदर हम लोगों को क्या किया जाता है, उसको साफ सफाई तो किया ही जाता है, साफ सफाई के साथ साथ जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, जो जर्म्स होते हैं, वहाँ पर बैक्टीरिया वायरस होते हैं, उनको पूरी तरह से क्या कर दिया जाता है, किल कर दिया जाता है। सैनिटाइजेशन का मेन काम वही होता है, बैक्टीरिया वायरस को एकदम साफ सफाई के साथ साथ उनको क्या कर दिया जाए, किल कर दिया जाए। तो यहाँ पे लिखेंगे all areas inside building must be clean regularly and cleaning record must be maintain. Drains must be sized correctly are designed to prevent the backflow and content. They must be closed for the possibles. If open channels unavoidable, they must be kept source and allows the cleaning and disinfection. ठीक, ये सैनिटाइजेशंस के बारे में इसमें दो चार पॉइंट दिए गए हैं, आप लोग अगर इसको लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं। वैसे इनका क्या मुख्य काम होते हैं ये तो आप लोग को पता चल ही गया होगा, आप इनके बारे में आप लोग खुद भी बना करके लिख सकते हैं। सैनिटाइजेशन आप स्टेरिल एरिया भी होते हैं जो कि क्या होने चाहिए, क्लीन होने चाहिए, साफ सफाई अच्छी तरीके से होने चाहिए और एकदम अच्छे रूप से वो क्या होने चाहिए, क्लीन होने चाहिए, जिसमें हमारे बैक्टीरिया वायरस का भी एक भी कहीं पर कुछ ना दिखाई दे। सैनिटाइजेशन के द्वारा उसको क्या कर दिया जाता है, किल कर दिया जाता है। इन्वायरमेंटल कंट्रोल क्या होते हैं, तो जहाँ पर एरिया प्रोडक्शन एरिया होते हैं वहाँ का इन्वायरमेंट का भी कंट्रोल किया जाता है कि कितना ऑक्सीजन कैसे होने चाहिए, क्या क्या वहाँ पे होने चाहिए, वहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, सब कुछ वहाँ का इन्वायरमेंटल भी कंट्रोल किया जाता है कि कितने मात्रा में ऑक्सीजन होने चाहिए, कितने मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड होने चाहिए, क्या क्या होने चाहिए। प्रोडक्शन एरिया में इन्वायरमेंटल का भी कंट्रोल किया जाता है, ठीक, जिससे कि हमारा जो ड्रग बने, जो भी ड्रग का प्रोडक्ट बने वो एकदम अच्छे तरीके से सेफ बने, क्वालिटी में कोई भी दिक्कतें ना हो, जो कि हमारा लंबे समय तक जितना वहाँ पर डेट बना रहेगा एक्सपायर होने से पहले जितना, इसीलिए वहाँ पर कोई भी ड्रग रहता है तो वहाँ पर एक एक्सपायरी डेट रहता है कि 2025 में ख़त्म हो जाएगा, ये बेकार हो जाएगा। तो मतलब उतने दिनों तक उस क्वालिटी को कंट्रोल करके बनाया जाता है कि उतने दिनों के अंदर वो ख़राब ना हो, इसीलिए इन्वायरमेंटल का भी कंट्रोल करना जरूरी होता है। ठीक, तो ये हमारा हो गया इन्वायरमेंटल कंट्रोल। अब इनके बारे में सब कुछ दिए गए हैं, बस आप लोग को कैसे लिखना है वो यहाँ पे लिख लेना वीडियो को रोक करके। अब इसमें हमारा दो पॉइंट और होते हैं, कंटामिनेशन और क्लीन रूम। क्लीन रूम क्या होते हैं आप लोग समझ गए होंगे कि क्लीन रूम जो हमारा रिफर होता है, कंट्रोल होते हैं, इन्वायरमेंट को भी कंट्रोल किया जाता है। Where the level of contamination is kept very low, meet requirement specify the term of number particulate the per cubic metre. ठीक, तो यही सब हमारे किस तरीके से क्लीन रूम जहाँ पर होता है, प्रोडक्शन एरिया रूम होता है, उसको कैसे कैसे क्लीन करना है, किस तरीके से करना है, क्या क्या वहाँ पर कंट्रोल करना है, वो सब एकदम अच्छे तरीके से ध्यान देना चाहिए कि क्या क्या वहाँ का टेम्परेचर कैसे रहने चाहिए, कितने क्या रहने चाहिए, सब कुछ वहाँ पे ध्यान रखना जाता है। ठीक, कंटामिनेशन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार इसको डिफाइन किया गया है कंटामिनेशन को। The undesire Undesirable introduction of impurities of a chemical या फिर microbial nature or foreign matters into our and starting materials intermediate during the productions of sampling, packaging, repackaging, storage और ट्रांसपोर्ट। ठीक, एंड the मो इसका मोस्ट कॉमन सोर्स होता है कंटामिनेशंस का dust, skin, hair, micro organism, gas, chemicals and particulate matter. जैसे कंटामिनेशंस कंट्रोल करता है किसके द्वारा, controlling of the environmental conditions as well as personnel factors. तो ये कुछ हो गए कंटामिनेशंस के बारे में और ये कुछ हमारे पॉइंट हो गए क्लीन रूम के बारे में, जो कि हमारा कंटामिनेशन का एक अपोजिट होता है क्रॉस कंटामिनेशन। ठीक, अब क्रॉस कंटामिनेशन क्या होता है चलिए थोड़ा सा दिखा देता हूँ। क्रॉस कंटामिनेशन क्या होता है, W H O define cross contamination, contamination of starting material, intermediate product or finish products with the another starting material or the material product production. ठीक, उसके प्रोडक्शन के टाइम पर एकदम अच्छे तरीके से क्या करना चाहिए, starting material, intermediate the product, finish products with the another starting material, material product production. Manufacturing area को क्या किया जाता है, डिजाइन किया जाता है, prevent to the both contamination of the drug product and cross contamination between the product. ठीक, तो ये कुछ हमारा हो गए क्रॉस कंटामिनेशन के दो चार पॉइंट। वीडियो को रोक करके अगर पढ़ना चाहते हैं तो आराम से पढ़ सकते हैं इसको। जो कि हमारा क्रॉस कंटामिनेशन होता है एक छोटा होता है लेकिन अधिक क्या होते हैं, डिफिकल्ट होता है इसको क्या करना, कंट्रोल करना। तो क्रॉस कंटामिनेशन के बारे में आप लोग लिख सकते हैं, बहुत ही ईजी है। नेक्स्ट एंड लास्ट पॉइंट हमारा इसमें है इस चैप्टर का एडिशन कंसिडरेशंस रिगार्डिंग परमिसेस। इसमें हमारे स्टोरेज एरिया कैसे होने चाहिए, जिस जगह पर हम बना रहे हैं उसको स्टोर कर रहे हैं वहाँ पर सफिशियंट जगह होना चाहिए कि किस तरीके से कहाँ कहाँ सब मटेरियल अच्छे तरीके से वहाँ पर फिक्स हो जाए, जगह एकदम अच्छे तरीके से होना चाहिए जिससे हमारा सब कुछ अच्छे तरी-, अच्छे तरीके से सिस्टमेटिक रूप से क्या किया जाए, रख दिया जाए। ठीक, तो लिखेंगे storage area are the sufficient space for the materials to be stored in the systematic and organized manner according to the categories such as starting material, intermediate, bulk product, finish product, packaging material, release product, quarantined product, rejected product, retails product, refund product. जैसे हम लोग कोई भी प्रोडक्ट बना रहे हैं तो उसको पैक करेंगे, फिर उसको लेबलिंग करेंगे, कैसे कैसे कंप्रेस करेंगे, कैसे कैसे क्या करेंगे, सब कुछ करने के लिए उसके लिए एकदम सफिशियंट जगह होना चाहिए जो कि हमारा स्टोरेज एरिया में आते हैं। ठीक, तो ये हमारा सबसे पहला पॉइंट हो गया एडिशन कंसिडरेशन रिगार्डिंग प्रीमिसेस में। जहाँ पर हम लोग प्रोडक्शन कर रहे हैं वहाँ का एरिया भी अच्छी तरीके से होना चाहिए जो कि हाईली एक्टिव होता है। ठीक, जैसे कि हम लोग बना रहे हैं हार्मोन्स, एंटीबायोटिक्स को टॉक्सिक ड्रग, ठीक, वहाँ पर एकदम अच्छी तरीके से साफ सफाई रहना चाहिए, वहाँ का एरिया एकदम क्लीन रहना चाहिए, सैनिटाइजेशन होने रहने चाहिए और क्वालिटी कंट्रोल लेबोरेटरीज एरिया। तो इसमें तीन पॉइंट होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इनके बारे में आप लोग बना कर भी लिख सकते हैं कि क्या-क्या होते हैं।
अब इसमें हम नेक्स्ट एंड लास्ट चैप्टर की बात करने जा रहे हैं, इक्विपमेंट एज raw material, जो कि बहुत आसान है। इक्विपमेंट का मतलब होता है कोई भी ड्रग बनाने जा रहे हैं तो उसमें कौन-कौन सा इक्विपमेंट के द्वारा हम लोग उसमें रखते हैं, फिर टेस्टिंग करते हैं, क्या-क्या प्रोसेस करते हैं। जैसे कि मान लीजिए हमने अभी आप लोग को स्टार्टिंग बताया कि समोसा हमको बनाना है, तो समोसा को बनाने के आकार वाला जब तक सांचा रहेगा तभी ना। अब हमारे पास सब कुछ मटेरियल है, जो कि मैदा रहता है, फिर उसमें आलू का वो रहता है, आलू मिक्स किया रहता है, उसके बाद उसमें मटर डाले रहते हैं, तो वो आलू ओलू का जो मटेरियल रहता है वो उसके बाद मैदा वैदा का बना करके आप लोग रख देंगे। लेकिन जब उसके पास सांचा रहेगा, उसके आकार का वो कंप्रेस करके बनाएगा तभी ना वो बन के रेडी होगा। तो वो जो हमारा इक्विपमेंट है वो हमारा सांचा होता है, तो उसी के द्वारा हमारा वो बनता है। और मटेरियल, raw material क्या होता है? raw material वही होता है जो कि हम बना रहे हैं। यही हमें पढ़ना है इक्विपमेंट एज raw material में। तो चलिए दोस्तों इसको भी आसान तरीके से कंप्लीट करते हैं। तो हेडिंग डालेंगे इक्विपमेंट। तो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज में ड्रग को मैन्युफैक्चर करने के लिए, ड्रग को बनाने के लिए हमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इक्विपमेंट की आवश्यकता होता है। डिफरेंट डिफरेंट टाइप के इक्विपमेंट के यूज से हम लोग क्या बनाते हैं, ड्रग को बनाते हैं। इक्विपमेंट्स यूज में भी सिंगल स्पीसीज क्या लिखेंगे, सबसे पहला पॉइंट इसमें ये लिखेंगे, the pharmaceutical industries make use the different different equipment at each stage of the manufacturing of drug product and equipment use may be single piece such as weighing machines, granulators or group of equipment workings in the process of deliver in the single outcome such as purified water. ठीक, तो इक्विपमेंट वही होता है जो कि आप लोग बनाने जा रहे हैं। तो इंडस्ट्रीज में डिफरेंट टाइप के इक्विपमेंट अवेलेबल होते हैं ड्रग के प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर करने के लिए। ये हमारा प्रोसेस होता है इक्विपमेंट का। इसमें हमारा नेक्स्ट पॉइंट है design and construction. Design and construction क्या होता है? ये होता है कि मतलब कोई भी चीज़ हम बना रहे हैं तो उसको किस आकार से बनाना है, उसको क्या शेप साइज देना है, वही हमारा होता है डिजाइन एंड कंस्ट्रक्शन। अब इसके बारे में क्या लिखना है, कैसे लिखना है, यहाँ पर सब कुछ दिए गए हैं। आसान तरीके से आप लोग इसको वीडियो को रोक करके लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं। और लोकेशन का मतलब क्या होता है? लोकेशन का मतलब होता है जहाँ पर हम लोग ड्रग को फार्मूलेट कर रहे हैं, बना रहे हैं, वहाँ पर अच्छे तरीके से इक्विपमेंट लेते हैं और जहाँ से इक्विपमेंट को लेते हैं वहाँ पर एकदम अच्छी तरीके से साफ़ सफाई रहने चाहिए, उसमें कोई भी दिक्कतें नहीं रहने चाहिए, वो गंदे ना रहें। अगर गंदे भी रहें तो उसको आप लोग साफ़ सफाई करके उस इक्विपमेंट का तब बाद में यूज करिए। ठीक, फुल क्लीनिंग के साथ आप लोग क्लीनिंग मेंटेनेंस एंड सूटेबल, ठीक, अच्छी तरीके से इक्विपमेंट का यूज किया जाता है। The equipment must be suited In way of the allowed is cleaning and maintenance. Installation क्या होते हैं, देखिए equipment must be installed keeping with the manufacture specifications and all necessary utilise may be proved and there must be arrange in the access of equipment for the maintenance works without having the production area. ठीक, क्लीनिंग एंड मेंटेनेंस क्या रहना चाहिए, मतलब जहाँ पर आप लोग उसको बना रहे हैं, जहाँ पर प्रोडक्शन कर रहे हैं, जहाँ पर ड्रग को फार्मूलेट कर रहे हैं, वहाँ का एरिया एकदम अच्छे तरीके से क्लीन रहना चाहिए और उसको किस तरीके से मेंटेन करना है, किस तरीके से साफ सफाई को रखना चाहिए, कैसे कैसे वहाँ पर रखना चाहिए, वो हमारा होता है क्लीनिंग एंड मेंटेनेंस। अब इसी तरीके से इसमें दो चार पॉइंट और दिए गए हैं जिसमें ज़्यादा कुछ समझाने की ज़रूरत आप लोग को है नहीं, बस पॉइंट दिखा दे रहा हूँ, पॉइंट का नाम याद रखिएगा, आप लोग इसके बारे में बना के लिख सकते हैं। हमारा नेक्स्ट पॉइंट है क्वालिफिकेशंस एंड सेलिब्रेशंस। ठीक, तो इसके बारे में देखिए यहाँ पर सब कुछ दिए गए हैं, वीडियो को रोक करके अगर लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं, वैसे हो सकेगा तो वीडियो बना के आप लोग को इसका नोट्स भी प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक, इसमें हमारा नेक्स्ट पॉइंट है डॉक्यूमेंटेशन। डॉक्यूमेंटेशन मतलब सभी डॉक्यूमेंट को रेडी रखना चाहिए, किस तरीके से कैसे किस चीज़ को बनाना है, कैसे क्या करना है, कहाँ कैसे मेंटेन रखना है, कहाँ पर कैसे क्लीनिंग रहना चाहिए, क्या क्या कैसे रहना चाहिए, कौन कौन सा इक्विपमेंट आप लोगों को यूज करना है, कोई भी ड्रग को बना रहे हैं तो उसमें सब कुछ आप लोग को लिख के रखना चाहिए अपने डॉक्यूमेंट में कि किसको कैसे बनाना है, किस ड्रग को कैसे फार्मूलेट करना है, कहाँ कहाँ पर कैसे क्लीनिंग होना चाहिए, वहाँ का एनवायरमेंटल कैसे होने चाहिए, कहाँ का कैसा टेम्परेचर होना चाहिए, वो सब प्रोसेस हमारा होते हैं डॉक्यूमेंटेशंस में। ठीक, इसमें हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है purchase and specifications for the equipment, जिसमें हमारा दो तीन पॉइंट आते हैं। सबसे पहला हमारा आता है desired output capacity, product characteristics and ease operations. ठीक, इसमें एक पॉइंट और आते हैं ease of cleaning and maintenance. तो ये सब हमारे कुछ पॉइंट है, किसके पॉइंट है, परचेज स्पेसिफिकेशंस फॉर इक्विपमेंट। मतलब हम कोई भी इक्विपमेंट खरीदने जा रहे हैं तो वो इक्विपमेंट थोड़ा अच्छे तरीके से रहना चाहिए जो कि उसका वर्क सही से हो। परचेज का मतलब क्या होता है दोस्तों, किसी भी सामान को खरीदने जा रहे हैं तो वो कैसे रहना चाहिए। Pharmaceutical industries equipment are quite expensive and therefore selecting the right equipment, सही इक्विपमेंट को खरीदा जाता है किसमें, क्रिटिकल प्रोसेस के द्वारा। Some of the most important factor considerable make the designs as follow, जो कि यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोग इसको नोट कर लेना। ठीक, अब हम बात करने जा रहे हैं next and last raw material के बारे में। इक्विपमेंट के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया है कि कौन-कौन से इक्विपमेंट कैसे कैसे किस तरीके से यूज करना है। अब raw material के बारे में बात करने जा रहे हैं कि कोई भी जो चीज़ हमें बनाना है, जैसे कि हमें बनाना है टैबलेट। अब टैबलेट के बनाने के लिए इक्विपमेंट में कंप्रेशन मशीन तो हमारे पास रहेगा, उसी के द्वारा टैबलेट बनेगा, लेकिन पाउडर की आवश्यकता हमें, पाउडर लाएंगे, कौन-कौन से मटेरियल उसमें मिक्स करना है, binder, API, active pharmaceutical ingredient, फिर बाइंडर, फिर पाउडर, सब कुछ हमें ही करना है। तो वो सब चीज़ हमारा क्या होता है, Raw material होता है, जो कि हमें क्या करना रहता है, मटेरियल को क्या करना रहता है, परचेज करना रहता है, खरीदना रहता है। फिर क्या किया जाता है, receiving, handling and store material को क्या किया जाता है, स्टोर किया जाता है। अब इसके बारे में भी आसान तरीके से लिखे गए हैं। फिर क्या किया जाता है, उसको सैम्पलिंग किया जाता है कि वो सही है कि नहीं, फिर सैम्पलिंग होता है। फिर उसके बाद उसका सैंपल का क्या किया जाता है, टेस्टिंग किया जाता है। फिर क्या किया जाता है, इसको अप्रूवल किया जाता है, रिजेक्शन ऑफ मटेरियल। फिर उसको क्या किया जाता है, जब इतना कुछ हो जाता है तब जा कर के उस पर लेबलिंग किया जाता है कि ये हमारा किसके लिए है, इसका यूज क्या होता है, ये कब हमारा एक्सपायर होगा, कब क्या होगा, ठीक, उसका यूज क्या होता है अप्रूवल मटेरियल्स का, उसके बारे में उसका यूज भी लिखा जाता है। लेबलिंग में सब कुछ लिखा जाता है कि क्या नाम है इस प्रोडक्ट का, नाम क्या है, किस कंपनी के द्वारा बना हुआ है, कंपनी का कोड क्या है, इनके एड्रेस क्या होते हैं, ये सब उनके बारे में लिखे रहते हैं सब कुछ। उसका यूज क्या होता है मटेरियल का, इसमें लिखा रहता है उसमें उसके पैकेट पर। उसके बाद लास्ट दो पॉइंट और होते हैं, हैंडलिंग रिजेक्टेड मटेरियल और कंटेनर एंड क्लोजर। तो ये तो था हम लोगों का टोटल raw material के बारे में। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। बस इसमें एकदम कहानी की तरह पढ़ना है कि किस तरीके से व्यक्ति लोग जो होते हैं उनका ऑर्गेनाइजेशन कैसे जा कर के वहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी उनका क्या-क्या होता है इंडस्ट्रीज में, ट्रेनिंग कैसे करते हैं, हाइजीन पर्सनल रिकॉर्ड क्या होने चाहिए, प्राइमिसेस क्या होते हैं, उसके बाद इक्विपमेंट क्या होते हैं, क्या-क्या इक्विपमेंट कैसे कैसे परचेज करना रहता है, raw material क्या होते हैं, क्या-क्या होते हैं, कैसे कैसे होते हैं, सब कुछ पढ़ के हम लोगों ने इस लेक्चर में यूनिट टू कर लिया है कंप्लीट। तो दोस्तों अगर आप लोग को समझ में आ गया होगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और अपने सभी दोस्तों के पास शेयर कर देना। अगर किसी को कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। डाउट नहीं होना चाहिए क्योंकि ये सब्जेक्ट हमारा बहुत ही आसान है और एकदम कहानी की तरह आप लोग पढ़ेंगे तो आप लोग को समझ में आएगा। इसमें इस सब्जेक्ट में आप लोग रटने की कोशिश कभी भी मत करिएगा, आसान तरीके से समझने की कोशिश करेंगे तो आप लोग को समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों, thanks for watching my video, like comment share and subscribe this channel.